हेलो, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, एक बार फिर स्वागत है Mr singh चैनल ते एंड I hope तुसी सारे वधिया होवोगे। सो एक बार एक बार नई वीडियो के साथ हिंदी में शुरू करेंगे वीडियो। तो Schengen visa dot com आपको पता है मेरी ऑफिशियल वेबसाइट है। आप वहाँ पर जाकर काफ़ी सारे जो आर्टिकल आप देख सकते हैं, जैसे कि रिसेंटली अभी मैंने invitation letter for German visa, तो इसके बारे में अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप देख सकते हैं। बट आज की वीडियो के जो टॉपिक रहेगा वो France Schengen visa requirement for Indians. तो जब आप वेबसाइट ओपन करेंगे तो आप क्लिक कीजिए France Schengen visa dot com के वीज़ा रिक्वायरमेंट्स के ऊपर, then आपको पूरा आर्टिकल मिलेगा। तो हम टॉपिक पहले बात करते हैं कि कौन कौन से आज की वीडियो के अंदर टॉपिक क्लियर आउट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि अप्लाई कैसे कर सकते हैं France tourist visa from India, right. Second number पर बात करेंगे कि फ्रांस टूरिस्ट वीज़ा के डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए इंडियंस के लिए। Then third हम बात करेंगे कि वर्किंग वीज़ा और स्टूडेंट वीज़ा, राइट, तो इनके अंदर डिफरेंस क्या है, कैसे अप्लाई कर सकते हैं वो। अगर आप जॉब करते हैं, अगर आप कोई बिजनेस है या कोई स्टूडेंट है या कोई रिटायर्ड पर्सन है, वो फ्रांस का शेंजन वीज़ा कैसे अप्लाई कर सकता है। Then after that हम बात करेंगे कि वर्किंग वीज़ा और स्टडी वीज़ा के अंदर क्या डिफरेंस है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए। एंड उसके बाद अगर आपके पास फ्रांस का वीज़ा रिजेक्ट हो गया है तो क्या करना चाहिए आपको, एंड अगर आपका वीज़ा रिजेक्ट हो गया आपको पैसा वापस मिलेगा या नहीं मिलेगा जो आपने एम्बेसी में दिया है। Then उसके बाद अगर आपके पास शेंजन वीज़ा है फ्रांस का तो आप कहाँ कहाँ से कहाँ कहाँ पर ट्रैवल कर सकते हैं। तो you video शुरू करते हैं। टॉपिक आपको बता दिया France Schengen visa requirements for Indians, right. तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि फ्रांस शेंजन वीज़ा रिक्वायरमेंट्स क्या क्या हैं। सबसे सबसे पहले कि सभी को मालूम है कि फ्रांस का जो है एक शेंजन कंट्री है। अगर आपके पास शेंजन का वीज़ा है then आप 26 कंट्रीज़ के अंदर ट्रैवल कर सकते हैं without any getting any extra visa, ठीक है। आपको कोई भी वीज़ा uh, लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, that's it. आपको एक वीज़ा चाहिए, वो शेंजन वीज़ा होगा, वो आपको पूरा ट्रैवल करने के लिए वैलिड होगा। और अगर आप फ्रांस, क्योंकि देखिए, क्योंकि इस फ्रांस का शेंजन वीज़ा ये नहीं कि सिर्फ टूरिस्ट वीज़ा ही आपको मिलेगा, तो मैंने यहाँ पर मेंशन किया है कि types of different type of visa जो अवेलेबल हैं। अगर आप ट्रैवल करना चाहते हैं फ्रांस के अंदर तो आप ट्रैवल वीज़ा मतलब कि टाइप सी वीज़ा अप्लाई करेंगे। स्टडी वीज़ा और बिजनेस वीज़ा वो हैं, लाइक उनकी कैटेगरी डिफरेंट है। स्टडी वीज़ा नेशनल वीज़ा या टाइप डी वीज़ा उनको हम बोल सकते हैं क्योंकि वो लॉन्ग टर्म के लिए काउंट होता है। बिजनेस वीज़ा की कैटेगरी डिफरेंट होती है। तो ये है कि अगर आपको top ten Schengen easy countries चाहिए, ठीक है, अगर आप इंडिया से शेंजन वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। और अगर आप आर्टिकल देख रहे हैं तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए top ten easiest Schengen visa के ऊपर, आपको वहाँ पर पूरी लिस्ट मिल जाएगी कि आप शेंजन वीज़ा की ईजी जो कंट्रीज़ हैं जो आपको ईजी वीज़ा प्रोवाइड करती हैं वो कौन कौन सी हैं और कैसे अप्लाई करना है। तो अब हम बात करते हैं कि फ्रांस टूरिस्ट वीज़ा कैसे अप्लाई किया जाता है इंडिया से।
तो शॉर्ट टर्म वीज़ा जो है उसकी जो वैलिडिटी आपको नियर अबाउट थ्री मंथ्स नाइन्टी डेज़ की मिलती है और उसके अंदर अंदर आपको वापस आना पड़ता है। एंड अगर आप फ्रांस में स्टडी करना जाना चाहते हो या बिजनेस वीज़ा या फैमिली रीयूनियन का वीज़ा है तो आपको नेशनल वीज़ा अप्लाई करना पड़ता है। तो हम पूरी वीडियो के अंदर ये तो मैं पूरा वीडियो टॉपिक नहीं क्लियर कर पाऊँगा, आप सिर्फ वेबसाइट के ऊपर जाइए schengenvisaa.com, ये उसका लिंक है, ऊपर देख लीजिए एंड वेबसाइट के ऊपर जाइए और आर्टिकल आप चेकआउट कर लीजिए। तो हम सिर्फ बात करेंगे कि ऐसे कैसे अप्लाई किया जाता है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको फ्रांस वीज़ा के लिए चाहिए। तो जो है आपको ऑलरेडी मालूम है कि शेंजन वीज़ा की फ़ीस के अंदर डिफरेंस आ चुका है, सिक्सटी यूरो से लेकर एटी यूरो जो है शेंजन वीज़ा की फ़ीस हो चुकी है। और फोर्टी यूरो जो है माइनर्स जो बच्चे हैं एटीन ईयर्स के नीचे हैं उनकी फोर्टी यूरो फ़ीस है और अडल्ट्स के लिए एटी यूरो फ़ीस होगी। अब बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से चाहिए। एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए, वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट जो है मिल जाएगा फ्रांस की, राइट। उसके बाद आपके पास दो फ़ोटो होने चाहिए रिसेंटली, वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए सिक्स मंथ्स का एंड uh, उसके बाद आपके पास टिकट होनी चाहिए return and up and down आप बोल सकते हैं। और टिकट आप डमी ले सकते हैं, ये नहीं है कि आपको कंफर्म टिकट ही चाहिए, आप डमी टिकट ले सकते हैं। और ट्रैवल इंश्योरेंस चाहिए जो कवर अप करेगा आपके पूरी ट्रैवल टाइम को, नियर अबाउट थर्टी से थर्टी टू थाउजेंड यूरो का होना चाहिए वो। एक कवर लेटर होनी चाहिए, कवर लेटर के अंदर जैसे आइटनरी, आपका प्लान क्या है, कहाँ पर आप जा रहे हैं, कहाँ पर आप घूमने जा रहे हैं, ठीक है। आपको तीन चार दिन अगर आप स्पेंड कर रहे हैं तो तीन चार दिन आप क्या करेंगे, क्या क्या देखेंगे, किस होटल में रहेंगे, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। Proof of accommodation mean hotel booking आपके पास कंफर्म होनी चाहिए, that mean कि आप बिल्कुल एक जेन्युइन क्लाइंट हैं, आप रियलिटी में फ्रांस घूमने के लिए जाना चाहते हैं तो आपके लिए होटल बुकिंग की बहुत ज़रूरी है। आपका सिविल स्टेटस क्या है, आप मैरिड हैं, आपका मैरिज सर्टिफिकेट लगेगा, आपका बर्थ सर्टिफिकेट लगेगा। अगर आप लाइक पूरी फैमिली अगर आप अप्लाई कर रहे हैं फ्रांस शेंजन वीज़ा के लिए, देन आपकी पूरी फैमिली के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। देन आपके पास फंड्स बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए। हम बात करते हैं बैंक स्टेटमेंट कितनी होनी चाहिए, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं कि बैंक स्टेटमेंट कितनी चाहिए। तो बैंक स्टेट नियर अबाउट अगर आप सिंगल अप्लाई कर रहे हैं तो आपके अकाउंट के नियर अबाउट पाँच से छः लाख होना चाहिए, ताकि उस के दौरान आप अपने फ्रांस की जो ट्रिप है कवर अप कर पाएँ। पाँच से छः लाख खर्चा नहीं आता, बट उनको ऐसा लाइक एम्बेसी के अंदर शो होना करना पड़ता है कि आपके पास एक सफिशेंट फंड है ताकि आप आप वहाँ पर घूमने जा रहे हैं तो आप वहाँ पर एक एक अच्छे ट्रैवल की तरह घूमकर वापस आएँ। फ्रांस वर्किंग वीज़ा और स्टडी वीज़ा, ठीक है, ये इसके अंदर डिफरेंस क्या है और क्या कौन कौन से आप अगर स्टूडेंट हैं, अगर जॉब के लिए अप्लाई करना है तो आप कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स, एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से चाहिए, राइट। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपके पास एक जॉब कॉन्ट्रैक्ट लेटर होना चाहिए जिसके अंदर आपका नेम और एम्प्लॉयर और कंपनी का के बारे में लिखा होता है, राइट। और उसको कोई भी लाइक बोल सकते हैं कि आप काफ़ी समय से उनके साथ जॉब कर रहे हैं, वो एक एक लेटर बना कर दे देंगे आपको। बैंक स्टेटमेंट मिनिमम सिक्स मंथ की होनी चाहिए। NOC letter, no objection certificate letter आपको चाहिए कंपनी की तरफ से दैट उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपके पास सात या दस दिन पंद्रह दिन के लिए डे ऑफ चल रहे हैं तो आप घूमने के लिए बाहर जाना चाहते हैं एंड आप यू आर ए जेन्युइन, ठीक है। आपकी आईटीआर होनी चाहिए। अगर कोई एम्प्लॉयड पर लाइक सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आपका बिजनेस हेड लेटर चाहिए, बिजनेस कार्ड चाहिए, आपका बैंक स्टेटमेंट सिक्स मंथ की होनी चाहिए और I T R three three years की होनी चाहिए। अगर आप स्टूडेंट हैं definitely you can go also, but you have to prove that like you are a genuine student, okay. So आपके पास N O C letter from college या यूनिवर्सिटी से चाहिए और रजिस्ट्रेशन लेटर चाहिए कॉलेज से और यूनिवर्सिटी से कि आप एक पूरी कॉलेज की फ़ीस पे की हुई है, आपका जो है कोई जो भी आपका डिप्लोमा या डिग्री आप कर रहे हैं उसके ऊपर लिखा होगा, वो कॉलेज में जब जाएंगे आपको पता चल जाएगा। और किसी तरह की कोई भी हेल्प चाहिए होगी आप नीचे कमेंट कर दीजिए, आपको पूरी हेल्प मिलेगी एज सून एज पॉसिबल। कोई जब भी आपको मैसेज करते हो आपको रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ, बट कई बार टाइम नहीं लगता तो बट आपको एज सून एज पॉसिबल आपको रिप्लाई मिल जाता है। अगर कोई पर्सन गवर्नमेंट जॉब से रिटायर है या कोई प्राइवेट जॉब से लाइक ख़त्म हो चुकी है, राइट, वो सीनियर सिटीजन है, वो भी अगर आप ट्राई ट्राई करना चाहते हैं देन डेफिनेटली वो ट्राई कर सकते हैं और उनका जो सक्सेस रेट बहुत ज़्यादा हाई होता है। उनको एज के अकॉर्डिंग आपको वीज़ा जो है इशू हो जाता है। वो आपके आपके पास सिक्स मंथ की बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए पर्टिकुलरली, और आपके अकाउंट के अंदर भी पाँच से छः लाख होना चाहिए ताकि आपको वीज़ा जो है मिल सके। हम बात करते हैं कि वर्किंग वीज़ा या स्टडी वीज़ा उसके बारे में। तो working visa, study visa, type C visa नहीं अप्लाई कर सकते क्योंकि टाइप सी सिर्फ टूरिस्ट वीज़ा के लिए मिलता है। एंड उसके बाद अगर हम बात करें study visa, type D visa और वर्किंग वीज़ा को नेशनल वीज़ा मिलता है, टाइप डी वीज़ा उसको बोलते हैं। और उसके डॉक्यूमेंट्स आपके लिए डिफरेंट चाहिए होता है क्योंकि वर्किंग के अंदर आपको एम्प्लॉयर चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट लेटर चाहिए वहाँ से, और अगर हम स्टडी वीज़ा की बात करें तो स्टडी वीज़ा से ऑफ़र लेटर चाहिए कॉलेज से, राइट। उसके बाद हम बात करते हैं कि फ्रांस वीज़ा अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो इंडिया में कहाँ कहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो वी एफ एस ग्लोबल जो है वो मुंबई, पुणे, जलंधर, दिल्ली, कोलकाता, बेंगलुरु, चंडीगढ़, कोची, गोवा, अहमदाबाद एंड जयपुर के अंदर अवेलेबल है। और जब आप शेंजन वीज़ा और फ्रांस वीज़ा अप्लाई करते हैं तो आपको नियर अबाउट टू वीक्स का वेट करना पड़ता है। तो अगर दो वीक से ज़्यादा, मतलब कि एक महीने, दो वीक से लेकर एक महीने तक कई बार टाइम लग जाता है, बट मोस्टली फिफ्टीन डेज़ के बाद आपका वीज़ा जो है इशू हो जाता है। एंड कोरियर करने के बाद आपको वीज़ा नियर अबाउट पंद्रह से बीस दिन के अंदर वीज़ा मिल जाता है। कई बार बिजी डेज़ होने के कारण आपको वीज़ा नियर अबाउट वन मंथ भी लग जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि अब कितना क्राउड है वहाँ पर।
राइट। अगर उसके बाद हम क्वेश्चन ये है कि what I have to do if my France visa rejected. अगर आपका कोई फ्रांस वीज़ा पहले रिजेक्ट हो चुका है, अगर आप दोबारा वा-, वापस जाना चाहते हैं, वहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं, तो don't worry, you can apply again. So but don't apply immediately. Like अगर आपका वीज़ा रिजेक्ट हुआ है आज, तो आप दोबारा अप्लाई करें एक हफ्ते बाद, दो हफ्ते बाद, तो वीज़ा फिर रिजेक्ट होने के ज़्यादा चांसेस हैं। ये नहीं है कि सेम टाइम आप अप्लाई करें, अप्लाई कीजिए, डोंट वरी, वो आपको मना नहीं कर रहे। अगर अप्लाई करना है तो आपको नियर अबाउट थ्री मंथ्स के बाद अप्लाई कीजिए, ताकि एक ट्रैवल जो आप करना चाहते हैं, आपका मोटिव जो है वो जेन्युइन लगे उनको, राइट। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि अगर आपने वीज़ा रिजेक्ट हो गया, जो आपने फ़ीस सबमिट की है, एम्बेसी फ़ीस जो दी है, वो आपको वापस मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो ये आंसर बिल्कुल नहीं है। आपके वीज़ा के लिए आपने जो भी शुल्क दिया है, वीज़ा प्रोसेसिंग की लागत को कवर करता है वो, कि जो भी आपने प्रोसेसिंग की है, ठीक है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स वो प्रोसेस कर रहे हैं, उनकी वीज़ा जो लागत है वो आपसे एटी यूरो लिए जाते हैं, वो नॉन रिफंडेबल है। तो हम बात करते हैं with Schengen visa where can I travel. ये काफ़ी लाइक लोग क्वेश्चन पूछते हैं, काफ़ी लोगों को डाउट है कि शेंजन वीज़ा अगर एक कंट्री का है तो हम दूसरी कंट्री में जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे। तो डेफिनेटली आप 26 कंट्रीज़ के अंदर जा सकते हैं अगर आपके पास शेंजन वीज़ा है, चाहे वो किसी भी कंट्री का है, लातविया का है, लिथुआनिया का है, पोलैंड है, ठीक है, जर्मन है, फ्रांस है, स्वीडन है, कोई भी लाइक शेंजन कंट्री का वीज़ा है, ग्रीस का भी है, तो आप पूरी शेंजन कंट्रीज़ के अंदर 26 कंट्रीज़ के अंदर ट्रैवल कर सकते हैं। तो प्लीज़ अगर वीडियो, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो नीचे देखिए आर्टिकल के अंदर, अगर आप वेबसाइट के ऊपर हैं तो नीचे तो भी अपनी वेबसाइट ये इन्फॉर्मेशन आर्टिकल को शेयर कर सकते हैं Facebook, WhatsApp, Twitter, LinkedIn, Tumblr and pin Pinterest पर, राइट। सॉरी थोड़ी डिस्टर्बेंस हो गई थी। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो यूट्यूब से वीडियो भी आप, आप शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड मेम्बर के साथ, फैमिली मेम्बर के साथ, राइट। तो ताकि एक मोटिवेशन बना रहे आपके लिए, एक अच्छी अच्छी वीडियोस मैं लेकर आता रहूँ। अगर किसी तरह की कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप देखिए schengenvisaa.com पर जाएंगे, आपको पूरी तरह के लाइक अगर हम बात करें तो पूरी जो है टॉपिक्स मिलते रहेंगे। अगर हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर आप देखेंगे invitation letter for German visa. अगर आप डायरेक्टली वीज़ा वेबसाइट पर जाना चाहते हैं तो पूरा आर्टिकल रीड आउट कर लीजिए। और उसके बाद जो है ten places visit to in India, right, 2021, ten places to visit in Dubai. तो काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूँ। और जो है लाइक काफ़ी टॉपिक्स हैं जो मैंने हिंदी में भी कवर किए हैं, आप हिंदी में जाकर देख सकते हैं। और अगर किसी तरह के कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप बता दीजिए, आपके लिए वीडियो आ जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड अगर किसी तरह की कोई भी आपको लगता है कि कमी है यूट्यूब चैनल मेरे मिस्टर सिंह चैनल में, तो आप मेरे को कमेंट करके बता दीजिए, उस कमी को हम पूरा करेंगे एंड आपको अच्छी वीडियोस प्राप्त जो है मिलती रहेंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।